वेलकम टू A.S.C. Mastermind आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास्ट व्लेमिंगो का चेप्टर Lost Spring के Important MC की Question जितने भी MCQ बन सकते हैं वो सभी मैं लेके आ रहा हूँ ठीक है और तो इस वीडियो को Last तक जरूर देखिए और Last में जो है स्क्रीन पे आपके Show होगा Most Important Terms ठीक है Words जो की इस चेप्टर से रिलेटेड है उसके मैं Synonyms और जो भी Opposite Words होते हैं वो सब मैं Last में बताने वाला हूँ ठीक है तो स्क्रीन पे अलग से Show होगा और कुछ जो है MCQ में भी होंगे ठीक है तो आप उसे Memorize जरूर कीजिए ठीक है याद करिए तो चलिए शुरू करते हैं तो देखे सबसे पहला कोशन आपके स्क्रीन पे है कि Who is the author of Lost Spring ठीक है ओथर कौन है Lost Spring के A. Louis Fisher B. Anise Jung C. William Douglas D. None of the above तो देखे इसका आंसर है Lost Spring को लिखा किसने है अनीस जंग ने ठीक है उसके बाद next question है कि What is the meaning of title Lost Spring जो title है Lost Spring इसका meaning क्या है ठीक है meaning आपको बताना है A. Lost the spring season B. Lost the childhood days C. Both D. None of the above ठीक है तो देखे इसका मतलब है Lost the childhood days यानी जहाँ यहाँ पे जो spring है spring किसको refer करता है तो childhood days को ठीक है यहाँ पर दो जो character है साहिबे आलम और मुकेस इन दोनों के जो है बचपन को दिखाएगा किस तरह से वो child labor करते है ठीक है child laboring में लगे होते है जिसकी वैसे क्या होता है यह अपना बचपन खो देते है ठीक है एक तरह से बचपन spring season की तरह होता है ठीक है तो इस तरह से यहाँ पर लिखा गए lost spring यानि वो अपना बचपन एक तरह से खो रहे है इसलिए लिखा है lost the childhood days ओके next question है कि what is the meaning of sahibे आलम ठीक है जो sahibे आलम है ठीक है very important question sahibे आलम जो नाम है इसका meaning क्या है a lord of the universe b braved a and b d none of the above तो देखिए इसका answer है a lord of the universe ठीक है इसका answer क्या है lord of the universe यानि brahmand का swami ठीक है यहाँ तक कि sahibे आलम खुद का नाम नहीं पता था लेकिन यहाँ पर बताया जाता story में कि नाम का मतलब यह होता lord of the universe लेकिन यह जो अर्थ है यह जो meaning है यह साहिबे आलम को भी नहीं पता होता ठीक है next question है next question है where does sahibे आलम live वो कहां रहता है a. फिरोजाबाद में b. मुरादाबाद में c. सीमापुरी में या d. none of the above तो देखिए इसका answer है c सीमापुरी में वो रहता है ठीक है next question है कि I have nothing else to do he mutter looking away what is the meaning of mutter here तो देखिए कि यहाँ पर mutter का मतलब है a. whisper b. give answer d. to avoid c. all of the above तो देखिए mutter का मतलब है यहाँ पर whisper ठीक है जब हम क्या करते है खुसपुसाहट करते हैं ठीक है यह answer जब बहुत धीरे-धीरे देते हैं ठीक है बहुत low आवाज में जब हम किसी से बात कर रहे होते है तो वो whisper होता है ठीक है तो इसका answer है whisper यानि कि जब पूछा गया उससे तो इसने अनीस जंग ने साहिब आलम ने का I have nothing else to do he mutter ठीक है तो उसने क्या क्या whisper यानि कि बहुत धीमी आवाज में ये बात कही ठीक है तो इसलिए यहाँ पर whisper यूज हुआ है उसके बाद next question है कि साहिब and his family settled in सीमापूरी ठीक है साहिब and his family settled in सीमापूरी where did they come from यानि कि यहाँ पर कहा गया कि साहिब आलम और इसकी family जो है सीमापूरी में settled होगी लेकि वो आये कहां से थे ठीक है आये कहां से थे A. कोलंबो B. ढाका C. काठमांडू D. नन अवदियवब तो अगर आप इसका answer जानते हैं कि साहिब और इसकी जो family है या अधर लोग जो भी rag pickers थे वो कहां से आये थे तो इसका answer आप मुझे comment में ज़रूर बताएं ठीक है अगर आपको answer आता है तो comment करके ज़रूर बताएं ठीक है आगे बढ़ते है Next question है कि How many rag pickers were living in सीमापूरी यानि कि सीमापूरी में कितने rag pickers रहते थे ठीक है Next question है कि What is the similar meaning of looking for ठीक है Looking for का एक और similar meaning इन में से कोई एक है ठीक है Same meaning है तो वो कौन सा word है A. Search B. Examine C. Stare D. All of the above तो देखे इसका answer है A. Search ठीक है Looking for का मतलब होता है ढूंदना ठीक है तो इसमें क्या था कि साहिवे आलम जो है वो क्या ढूंदता था तो वो जो है heap of garbage ठीक है garbage का धेर वगरा ढूंदता रहता था ठीक है तो वो क्या है एक तरह सम्म लिख सकते हैं कि वो सर्च कर रहा था ठीक है garbage search कर रहा था तो looking for भी यूज़ कर सकते हैं ठीक है तो देखिए इसका answer है इन्हें गोल्ड इसलिए कहा गया था physically गोल्ड नहीं था मतलब एक तरह से बताया जा रहा है कि उनके गोल्ड के बराबर था ठीक है कैसे क्योंकि वो जो है garbage से ही अपना जो है जीवन यापन चलाते थे अपने livelihood earn कर पाते थे अपनी जीवी का earn कर पाते थे ठीक है तो इसलिए जो garbage है वो गोल्ड के बराबर था उनके लिए इसलिए ऐसा का था author ने ठीक है next question है कि where did he get a pair of shoes यानि he मतलब यहाँ पर उसको refer करता है साहिबे आलम को तो साहिबे आलम जो है उसको shoes कहां मिलते है where did he get ठीक है from heap of garbage be mom gifted him rich boy discarded that shoes none of the other तो देखिए इसका answer है c rich boy discarded that shoe यानि कि एक rich boy था उसने क्या किया उस shoes को fake दिया क्योंकि उसमें hole था इसलिए वो जो shoes हैं जो जूते हैं वो किसने ले लिए साहिबे आलम ने ठीक है और वो उसके लिए एक सपनी जासा था मतलब ऐसा लग रहा था कि उस सपना सच हो गया हो क्योंकि वो पहले क्या था barefooted यानि नंगे पाउं घूमता था ठीक है तो अब उसे जूता मिल गया था ठीक है तो वो बहुत खुश था अब आगे देखते हैं नेक्स्ट कुशन है कि वायवाज आलम नौट हैपी वरकिंग एक टी स्टॉल यानि जब टी स्टॉल पे काम कर रहा था तब वो खुश क्यों नहीं था जबकि वहाँ पर उसको 800 रुपे महीने का मिल रहा था ठीक है 800 रुपीज उसे मिल रहा था तब भी वो खुश नहीं था ठीक है पहले से ज़ादा कमा रहा था लेकिन खुश नहीं था क्यों नहीं खुश था A. He is not his own master B. Steel canister It seems heavier than the plastic bag C. Both A and B D. None of the above तो देखिए यहाँ पर क्या है इसका अंसर है C. A and B C में अंसर है Both A and B ठीक है Both यानि दोनो He is not his own master यानि वो खुद का master नहीं रहा अब वो खुद के हिसाब से काम नहीं करता है ठीक है पहले क्या था कि उसके पास खुद का bag था और वो अपनी मर्जी से के मकाबले इस वज़े से भी वो दुखी था ठीक है तो यह दोनों ही कारण थे इसलिए आंसर होगा C. A and B ओके नेक्स्ट कॉर्शन है कि Where does मुकेस live ठीक है वो कहां रहता था मुकेस कहां रहता था A. सीमापूरी B. गाजियाबाद C. फिरोजाबाद D. नन अफ़ दी अवब तो इसका अंसर है C. फिरोजाबाद ठीक है नेक्स्ट कॉर्शन है कि What was the dream of मुकेस यानि कि मुकेस का सपना क्या था क्या dream था उसका ठीक है वो क्या बनना चाहता था A. विकम अ मोटर मेकैनिक B. बिकम अ बिजनसमैन C. बिकम अ पुलिश ओफिसर या C. अल अव दी अवब तो देखिए मुकेस क्या बनना चाहता था A. बिकम अ मोटर मेकैनिक वो मोटर मेकैनिक बनना चाहता था उसका सपना क्या था एक मोटर मेकैनिक बनने का next question है What was the similar situation बेट्विन साहिबे आलम एंद मुकेस, ठीक है, मुकेस और साहिबे आलम के बीच में similar situation क्या थी, उन दोनों के बीच में similarity क्या थी, ठीक है, ए, lost spring, b, poverty stricken, c, child labor, d, all of the above, ठीक है, इसका answer है all of the above, यानि कि साहिबे आलम हो या मुकेस हो, इन दोनों का ही बचपन खो गया था, ठीक है, poverty stricken, दोनों ही गरीबी के मारे बेचारे थे, ठीक है, गरीब थे दोनों, next, child labor, तो child labor दोनों ही करते थे, ठीक है, दोनों ही काम करते थे, मुकेस जो है वो बेंगल फेक्टरी में, और साहिबे आलम किसमें, तो रैक पिकिंग का काम करते थे, ठीक है, तो दोनों जो है, तो दोनों ही जो है काम करते थे, इसलिए जो है, all of the above, ठीक है, situation दोनों की same थी इसमें, फिरोजाबाद किस चीज के लिए famous था, ठीक है, वां बेंगल फेक्टरी में काम करने के, ठीक है, यह निए बेंगल फेक्टरी में काम करते थे, उसके नुकसान क्या थे, खत्रे क्या थे, ठीक है, A. Bad effect on eye B. Small and dingy place C. Work in front of hot furnace D. All of the above तो देखे इसका सभी है ठीक है यानि बेंगल फेक्टरी में काम करने के कई नुकसान थे आँखों पर भी बुरा प्रभाब पढ़ता था ठीक है Small or dingy ठीक है place में काम करना पढ़ता था dingy मतलब होता है जहाँ पर अंधेरा हो ठीक है किलियर न दिखाए दे थोड़ा सा अंधेरा बगएरा हो वैसे वाला एरिया ठीक है work in front of furnace ठीक है यानि भट्टी के आगे जो है hot भट्टी जो होती थी गरम भट्टी होती थी उसके सामने काम करना पढ़ता था घंटो तक ठीक है तो यह सारे ही खत्रे थे बैंगल फेक्टरी में काम करने के ठीक है next question है कि what is the synonyms of dingy dingy का synonyms क्या है ठीक है dingy का synonyms है क्या तो a clear b gloomy c luminous d none of the above तो देखें dingy का जो synonyms है वो gloomy ठीक है दोनों का meaning होता है मतलब ऐसा dark place ऐसा अंधेरी जगा ठीक है next question है which word is the opposite of dingy dingy का opposite word क्या है a bright b dark c dull d none of the above तो देखें यहाँ पर dingy का उल्टा पूछा है opposite पूछा है तो आप क्या बता होगे bright ठीक है इसका मतलब तो dark था लेकिन अब जो है उल्टा क्या होगा bright ठीक है next question है it is his karma his destiny who said this यानि कि किस ने कहा कि यह जो है यह कर्म है यह उनका कर्म है और यही उनका मुकदर है यही उनकी किस्मत है यह किस ने कहा a. मुकेस ने b. मुकेस की मदर ने ठीक है c. मुकेस की ग्रैंड मदर ने या d. मुकेस के फादर ने तो देखे इसका अंसर है c. मुकेस के ग्रैंड मदर ने ऐसा कहा था उनकी दादी ने कहा था उनकी ग्रैंड मदर ने यह कहा था कि it is his karma and his destiny ठीक है तो उनकी ग्रैंड मदर ने ऐसा इसलिए कहा था कि बेंगल्स मेकिंग का जो काम है ठीक है वो बहुत पहले से चला आ रहा है ठीक है तो वो कहते थी कि यह हमारा कर्म है और यही हमारा मुकदर है यही हमारी डेस्टिनी है ठीक है तो उनने ऐसा कहा था कि यह जो हमारा काम है बेंगल्स मेकिंग का यह बहुत प B. Politicians C. Sahukar D. All of the above तो इसका आंसर है All of the above ठीक है? यानि पुलिश, आस्टिशर, पॉलिटीशन, सahukar सभी जो exploit कर रहे थे शोशन कर रहे थे किसका? Bengals Maker का नेक्स्ट कुशन है वाइ दइगल मेकर्स कुड़ेंट एबल to organize themselves into a cooperative तो वो अपने आपको cooperative के तौर पे क्यों नहीं बना पा रहे थे organize नहीं कर पा रहे थे क्यों क्योंकि trapped by middleman no leader among them C both A and B C none of the above तो देखे इसका answer है इसका answer है C both A and B तो इसमें क्या था कि middleman ने जो है उनको trapped कर रखा था bengal maker को और इसके अलाबा ऐसा था कि makers के जितने भी लोग थे उनमें कोई अच्छा leader नहीं मिल पा रहा था जो उनको lead कर सके ठीक है तो इस वज़े से वो अपने creative के तौर पे नहीं बना पा रहे थे next question है कि can a god given lineage ever be broken what is the synonyms of lineage here? lineage here यानि कि lineage का जो है synonyms क्या है? a. ancestry b. skill c. rule d. none of the above तो देखिए इसका meaning क्या है? lineage का meaning है यहाँ पर synonyms है a. ancestry ठीक है? यानि lineage का मतलब यहाँ पर यह है कि one anugat आ रहा है ठीक है? one anugat यानि कि for example father to son उसके बाद जो भी उनके बेटे होंगे इस तरह से जो है यह transfer होता रहेगा तो ancestry ठीक है? यानि कि यहाँ पर बोला गया था कि can a god given lineage ever be broken? यानि कि जो god ने हमें यह जो वन्शानुगत काम दिया है ठीक है? वो काम की बात कर रहे थे कि यह जो once पराँ पराँ चली आ रही है तो देखिये poverty और dirty living condition तो दूनों सेम ही था इन दोनों में difference यह था dream का ठीक है dream का difference था मुकेस का dream क्या था motor mechanic बनने का साहई बे आलम का dream कुछ बताया ही नहीं कि इसमें ठीक है तो साहई बे आलम और इसमें जो है difference कि इसमें का है dream का ठीक है next है कि what is the synonyms of sanctity ठीक है तो इसका synonyms क्या है a holiness b custom c will d none of the above तो देखिए sanctity का मतलब होता है पवित्रता ठीक है तो holiness ठीक है आपको meaning पता होगा तो जरूर आप synonyms से भी बता देंगे और या opposite भी साथ बता देंगे ठीक है तो a holiness ओके तो यह कुछ important questions थे अब आपको screen पे कुछ और भी important words दिखेंगे जिसका synonyms और opposite words वगरा दिये हुए है तो आप उसे भी memorize करें याद करें ठीक है अगर आप कोई वीडियो पसंद आयो तो like का बटन जरूर दबाएं और share जरूर करें ठीक है मिलते हैं next video में thanks for watching